Apna Punjab NRI TV ਦੇਖ ਰਹੇ ਸਾਰੇ ਦਰਸ਼ਕਾਂ ਦਾ ਸਵਾਗਤ ਹੈ। ਚੋਣਾਂ ਵਿੱਚ ਹਾਰ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਕਾਂਗਰਸ ਵਿੱਚ ਘਮਸਾਨ ਤੇਜ਼ ਹੋ ਗਿਆ ਹੈ। ਹਰ ਕੋਈ ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਤੇ ਬਿਆਨਬਾਜ਼ੀ ਕਰ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਤੰਜ ਕੱਸ ਰਿਹਾ ਹੈ ਤੇ ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਤੇ ਦੋਸ਼ ਵੀ ਲਗਾ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਇਸ ਦੇ ਮੱਦੇਨਜ਼ਰ ਪੰਜਾਬ ਕਾਂਗਰਸ ਦੇ ਸਾਬਕਾ ਪ੍ਰਧਾਨ Suniljakhar ਨੇ ਵੀ ਸਿੱਧੇ ਤੌਰ ਤੇ ਚਰਨਜੀਤ ਸਿੰਘ ਚੰਨੀ ਤੇ ਸੀਨੀਅਰ ਆਗੂ ਅੰਬਿਕਾ ਸੋਨੀ ਤੇ ਵੱਡਾ ਹਮਲਾ ਬੋਲਿਆ। ਜੀ ਹਾਂ, ਚੰਨੀ ਤੇ Suniljakhar ਨੇ ਹਮਲਾ ਬੋਲਿਆ। ਹਮਲਾ ਬੋਲਦਿਆਂ ਸਾਬਕਾ ਪ੍ਰਧਾਨ ਸੁਨੀਲ ਕੁਮਾਰ ਜਾਖੜ ਨੇ ਕਿਹਾ ਹੈ ਕਿ ਚੰਨੀ ਪਾਰਟੀ ਦੀ ਦੇਣਦਾਰ ਹੈ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਲਾਲਚ ਨੇ ਪਾਰਟੀ ਦਾ ਨੁਕਸਾਨ ਕੀਤਾ ਹੈ। ਇਸ ਦੇ ਨਾਲ ਹੀ Suniljakhar ਦਾ ਹੋਰ ਕੀ ਕਹਿਣਾ ਹੈ, ਆਓ ਸੁਣਦੇ ਹਾਂ।
है कि अगर आज भी हम सच्चाई से दूर जाएंगे और आंखें मूंद लेंगे तो कबूतर के आंख बंद करने से बिल्ली नहीं भाग जाती। जो समस्या है उसका जब तक हम स्वीकार नहीं करेंगे कि किसी आपसी फूट की वजह से नहीं, शायद एक कारण रहा हो आपसी झगड़ों की बदौलत, परंतु अगर आज कांग्रेस पार्टी का ये हशर हुआ है तो वो इसलिए हुआ है कि लोग और punjab के लोग बदलाव चाहते थे। करप्शन के नाम पे ऐसे व्यक्ति को आगे लाया गया जिनके खुद के ऊपर करप्शन के इल्ज़ाम चंद दिनों के अंदर ही मुख्यमंत्री बनने के बाद में लगे। और आज उसी व्यक्ति को अगर हम एक हीरो के रूप में पेश करेंगे, एक आदर्श के रूप में पेश करेंगे, क्योंकि चंद लोग सीडब्ल्यूसी में ऐसे बैठे हैं जिनकी वो रिकमेंडेशन थी, जिन्होंने उसको मुख्यमंत्री बनाने के लिए भरसक प्रयास किया, उनके लिए वो एक एसेट होंगे, परंतु पार्टी के लिए और पार्टी के कार्यकर्ता के लिए उन्होंने जिस किस्म का आचरण उनका रहा है उसको जब तक ठीक नहीं किया जाएगा, जब तक इस करप्शन के ऊपर नकेल नहीं डाली जाएगी, तो मैं नहीं समझता कि हम इस किस्म का कोई बदलाव punjab के लोगों को कांग्रेस पार्टी दे पाएगी। मेरा तो इतना ही निवेदन इसके माध्यम से था कि ये जो बड़े नेता जो 30-30 साल से राज्यसभा में punjab की नुमाइंदगी करते हुए बैठे हैं punjab दिल्ली के अंदर, उनमें कम से कम इतनी ज़रूरत होनी चाहिए कि वो हाईकमांड को सही बात बता सकें, अपनी गलती को स्वीकार करें कि हमने एक गलत आदमी को चीफ मिनिस्टर के लिए रिकमेंड किया, जो कि राहुल जी ने और सोनिया जी ने उसको punjab की जिम्मेवारी सौंपी। पर मैं समझता हूं कि उन्होंने जो करप्शन की बीमारी का इलाज जो सौंपा वो बीमारी से भी बदतर निकला। ऐसे व्यक्ति को अगर आज फिर प्रमोट करने पे लगेंगे तो मैं समझता हूं कि कांग्रेस का जो वर्कर है आज भी हतोत्साहित, हतोत्साहित है, आज भी वो निराशा में है। आज व्यक्ति ऐसा चाहिए जो कि वर्कर को हौसला बंधाए, वर्कर की बांह पकड़ के उसके साथ खड़ा हो। इसलिए आज ये ट्वीट किया है हमने, किसी के ऊपर कोई छींटाकशी करने के लिए नहीं। आज भी मेरा निवेदन punjab के जो चौधरी बने बैठे हैं दिल्ली के अंदर और यहाँ पे जो स्वयंभू नेता बने बैठे हैं, वो राहुल गांधी जी को जाके सही बात बताएं किन वजूहात की वजह से आज punjab को और punjab कांग्रेस को ये हालात देखने पड़े हैं, ये मेरा अभिप्राय था। ट्वीट का मायना ये है कि अगर आज भी हम सच्चाई से दूर जाएंगे और आंखें मूंद लेंगे तो कबूतर के आंख बंद करने से बिल्ली नहीं भाग जाती। जो समस्या है उसका जब तक हम स्वीकार नहीं करेंगे कि किसी आपसी फूट की वजह से नहीं, शायद एक कारण रहा हो आपसी झगड़ों की बदौलत, परंतु अगर आज कांग्रेस पार्टी का ये हशर हुआ है तो वो इसलिए हुआ है कि लोग और punjab के लोग बदलाव चाहते थे। करप्शन के नाम पे ऐसे व्यक्ति को आगे लाया गया जिनके खुद के ऊपर करप्शन के इल्ज़ाम चंद दिनों के अंदर ही मुख्यमंत्री बनने के बाद में लगे, और आज उसी व्यक्ति को अगर हम एक हीरो के रूप में पेश करेंगे, एक आदर्श के रूप में पेश करेंगे, क्योंकि चंद लोग सीडब्ल्यूसी में ऐसे बैठे हैं जिनकी वो रिकमेंडेशन थी, जिन्होंने उसको मुख्यमंत्री बनाने के लिए भरसक प्रयास किया, उनके लिए वो एक एसेट होंगे, परंतु पार्टी के लिए और पार्टी के कार्यकर्ता के लिए उन्होंने जिस किस्म का आचरण उनका रहा है उसको जब तक ठीक नहीं किया जाएगा, जब तक इस करप्शन के ऊपर नकेल नहीं डाली जाएगी, तो मैं नहीं समझता कि हम इस किस्म का कोई बदलाव punjab के लोगों को कांग्रेस पार्टी दे पाएगी। मेरा तो इतना ही निवेदन इसके माध्यम से था कि ये जो बड़े नेता जो 30-30 साल से राज्यसभा में punjab की नुमाइंदगी करते हुए बैठे हैं punjab दिल्ली के अंदर, उनमें कम से कम इतनी ज़रूरत होनी चाहिए कि वो हाईकमांड को सही बात बता सकें, अपनी गलती को स्वीकार करें कि हमने एक गलत आदमी को चीफ मिनिस्टर के लिए रिकमेंड किया, जो कि राहुल जी ने और सोनिया जी ने उसको punjab की जिम्मेवारी सौंपी। पर मैं समझता हूं कि उन्होंने जो करप्शन की बीमारी का इलाज जो सौंपा वो बीमारी से भी बदतर निकला। ऐसे व्यक्ति को अगर आज फिर प्रमोट करने पे लगेंगे तो मैं समझता हूं कि कांग्रेस का जो वर्कर है आज भी हतोत्साहित, हतोत्साहित है, आज भी वो निराशा में है। आज व्यक्ति ऐसा चाहिए जो कि वर्कर को हौसला बंधाए, वर्कर की बांह पकड़ के उसके साथ खड़ा हो। इसलिए आज ये ट्वीट किया है हमने, किसी के ऊपर कोई छींटाकशी करने के लिए नहीं। आज भी मेरा निवेदन punjab के जो चौधरी बने बैठे हैं दिल्ली के अंदर और यहाँ पे जो स्वयंभू नेता बने बैठे हैं, वो राहुल गांधी जी को जाके सही बात बताएं किन वजूहात की वजह से आज punjab को और punjab कांग्रेस को ये हालात देखने पड़े हैं। ये मेरा अभिप्राय था।
ਦੇਸ਼ ਦੁਨੀਆ ਦੀ ਹਰ ਖਬਰ ਤੇ ਨਜ਼ਰ ਰੱਖਣ ਦੇ ਲਈ ਹੁਣ ਸਾਡਾ ਡੇਲੀ ਇੰਟਰਨੈਸ਼ਨਲ ਐਡੀਸ਼ਨ ਪੜ੍ਹਨ ਦੇ ਲਈ ਲੌਗਇਨ ਕਰੋ ਸਾਡੀ ਵੈਬਸਾਈਟ ਤੇ www.apnapunjabmedia.com ਤੇ ਤੇ ਇਸੇ ਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਤੁਸੀਂ ਇੱਥੇ ਸਾਡਾ ਡੇਲੀ ਈ ਪੇਪਰ ਵੀ ਪੜ੍ਹ ਸਕਦੇ ਹੋ ਤੇ ਜਲਦ ਹੀ ਵਿਜ਼ਿਟ ਕਰੋ ਸਾਡੀ ਵੈਬਸਾਈਟ ਤੇ।